कामपूर कोतवाली टांड़ा छेत्र कस्वा दड़ियाल की घटना जिलापंचा सदस से जुल्फकार हुसेन वांची चल रहे आरोपी पर जिलाधिकारी के निर्देश द्वारा पुलिस बल के साथ नोर्डिस बोर्ड लगाए गए जिलाधिकारी के निर्देश पर गुंडा एक्ट वा अन्य मामलों में वांची चल रहे लगबग आदर दर्जन लोगों पर पुलिस ब्रशाशन ने कुर्की की कारेवाही करते हुए मकान इस्टोन क्रेशर वा जमीन पर आज पुलिस बल के साथ कुर्की की कारेवाही की कुर अबर दर्जन से जादा मुकदमे पहले से चल रहे हैं जिसमें ये सारे लोग बांची चल रहे थे पुलिस के अठक प्रयासों के बाद भी ये लोग पुलिस से आप में चोली खेलते चले आ रहे थे आज जिलाधिकारी रामपुर के निर्देश पर पुलिस ने इन सब के गरों पर वहुसेन स्टोन क्रेशर पर कुर्की की कारेवाई की दरजोन की तादाद में पुलिस बल देख लोगों के होश उड़ गए पुलिस बल ने हुसेन स्टोन क्रेशर मानिकों से इस पर रूप से कहा कि अपना आवेशक घरलू समान उठा लें अगर 24 घंटे के अंदर समान नहीं उठाया गया तो कानूनी कारेवाई की जाएगी फिलाल आनन पानन में सभी भवन स्वामियों ने हुजेन स्टोन क्रेशर से समान उठा लिया है पुलिस पर शाचन ने अपने सरकारी ताले डाल दिये हैं इस कारेवाई से लोगों में बेव्याप थे रामपूर से फिरोज खान की रिपोर्ट। आप खाता नंबर शक्राइशनल प्रणैट थे फिर खान चेश्ट पंद को रखवा जी लोगों में धोन नलॉट सेखके लुट पन को 16 को रखवा 0.002 जिरुकर्टिशन अर्टीश जिरुए फिट्रीजन नम्बर साथ फ्रिचुन नॉड़र भॉटरी ग्हंत्यन नमबर दो से इन नम्बर छैक्टर गाटा नंबर 152 ग्हाथ जिरुटीजन निम्र टो आपनोता नम्र इक्षो तीन आप देगा दा सिंट्वित पर जिसके उत्तर में मकान शकील फुत्र गफ्फार निवासी दड़ियार एवं पूर में कस्वा दड़ियार जाने तु शड़ग पस्चिम में मकान खुमान पुत्र असभाग निवासी दड़ियार का है नंबर चार, दो मंजिल मकान, इस्थित बाद्भरोर कोशिपूल ग के पास, इस्थित कस्वा दड़ियार ठाना वो तेशिर टाना जंपध रामपूर में इस्थित आयऄ, जिसके उत्तर में मकान जलीश पुत्र, सहिद निवासी दड़ियार, पूरब में ताड़ा गाथकु रोड पस्चिम में मकान अश्रप पुद्र हजगर निवासी धड़ियार थाना ताड़ा जंप ग्रामपूर का है तो पूर्क जब्त किया गया है अपने निर्देशित क्या जाता है कि आप कुक्त भूमी मकान इस्टॉम प्रेसर को बार घंटे के अंदर अपने जिवने आपन की आउस्चे वश्टू जैसे खादी सामागिरियों कपड़े तित्यादी को अपने साथ लेकर भेने मकान इस्टॉम प्रेसर को कब जा मुक्त करना सुष्ट करें अन्य था आपके उर्द्य नियमनों सा उचित भैदानी कारवाई की जाएगी